हर्याड़ा विदान सबाचुनाव 2024 का नतीजा आज 8 अक्टूबर को आने वाला है सुबह से ही काउंटिंग चल रही है और सबसे ज़्यादा लोग कांग्रेस और बीजेपी के बीच काटे की टक्कर के रूप में जीत किस पार्टी को होने वाली है इसको देखने वाले हैं देखने को बेताब है अब तक में साड़े तीन बज चुका है और नतीजा अभी तक आए नहीं है काउंटिंग चल रही है जिस तरह से सुबह 10 और 11 बजे के बीच में कांग्रेस आंधी की तरह आगे भागती हुई नजर आ रही थी उसी तरह से अब वो पीछे हो गई है और कांग्रेस की जगह पर बीजेपी अब आगे दोड़ती हुई नजर आ रही है अब तक जब समय हो रहा है तीन बज के करेब 40 मिनट तक तक का नतीजा यह है कि बीजेपी ने 30 सीटे जीत करके 38 सीटों पर आगे चल रही है तो वही पर अगर कांग्रेस की बात की जाए तो 14 सीट जीत तो लिया है उसने 20 सीटों में अभी भी उसकी कांटिंग चल रही है अब देखते हैं कि यह नतीजा कब तक में फाइनल होता है और लोग किस पार्टी को आगे देखना चाहते हैं अगर सोसल मीडिया में और लोगों की अगर बात की जा जी से वो चर्चा कर रहे है थे सोसल मीडिया में पुठाचे फोड़ रहे ते मिठाऐं बाट रहे थे खास कर कांग्रेस कारहेलों में तो अब जो तस्वीरें दिखाए जा रहे थी वो बदलने वाली हैं और बीजेपी के कारेलों में ये रंगा-रंग मौहल देखने को मिल रहा है अब देखते हैं सच में जीत वाली मिठाई कौन से पार्टी और कांसे कारेले में खाई जाने वाली है और पटाखी किस पार्टी के कारेले में फोड़े जाने वाले हैं